नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Parva Tyohar Totke.
कन्या राशि, आज का दिन वैसे ठीक है, संपत्ति का लाभ होगा, संतान की उन्नति होने के योग हैं और आज खासकर किसी षड्यंत्र की स्थिति में फंस सकते हैं, सावधान रहेंगे। यात्रा वगैरह टाल दें तो अच्छा है, क्योंकि यात्रा थोड़ा कष्टकारी दिख रहा है। लिखा पढ़ी में बहुत सावधानी रखिएगा तो उत्तम रहेगा। और आज थोड़े खर्चे हो सकते हैं घर के रेनोवेशन पर। जो विद्यार्थी हैं, लक्ष्य पर फोकस बनाकर मेहनत करें तो सफलता जरूर मिलेगी। आज कहीं भी निवेश करने के पहले चार बार सोच लीजिएगा। हालांकि आपके राशि के स्वामी बुध सुख तो देगा, रोजगार व्यापार में भी जितना मेहनत करेंगे उसके अनुसार सफलता भी मिलेगा। संतान की तरफ से कोई बढ़िया समाचार मिलेगा। दोपहर के बाद किसी कानूनी विवाद मुकदमों में जीत आपके लिए खुशी का कारण बन सकता है। शुभ चीजों पर खर्च होने के योग भी आपके लिए आज बन रहे हैं। व्यापारी भाई हैं, केवल लाभ पर ही फोकस ना करें, बल्कि लाभ से पहले कारोबार व्यापार में अपनी छवि को बेहतर बनाने का प्रयास करें, तब और उन्नति करेंगे। जो युवा वर्ग हैं, संतान के साथ अच्छे से मित्रवत व्यवहार करें, उनको सही तरीके से समझाएं। स्वास्थ्य की बात करें, अगर आपको धूल मिट्टी से एलर्जी है तो आज खासकर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। और दूसरा, जो लोग जॉब करते हैं, कार्य क्षेत्र में निर्धारित समय में अपने कार्य को पूरा करेंगे तो आपका करियर में ग्रोथ के लिए बढ़िया है, तो करियर में बढ़ोतरी होगी। जो व्यापारी भाई हैं उनको थोड़ा सा समाज में से लोगों से घुल मिलकर भी रहना चाहिए। भल आप देखिए, भौतिक विषयों में आपकी पूरी रुचि है। आज नए मकान वाहन की खरीदारी करने के लिए बढ़िया है। रक्त संबंधी रिश्तों में अड़चने आई, अ, मजबूती आएगी। अनावश्यक बातों में मत जाइएगा। और आज के दिन नौकरी करते हैं या नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, कोई शुभ समाचार मिलेगा। अगर कहीं पर पैसा उधार देकर रखा है तो वहां से लाभ है। शुभ रंग बैगनी भाग्य साथ निभाएगा। करीब सत्तर प्रतिशत भाग्यांक एक है। दिन की शुरुआत हनुमान चालीसा पढ़कर करें तो उत्तम रहेगा। लव लाइफ अच्छा है। प्रिय को माफ करना मत भूलिए, अगर उनसे कोई गलती भी है तब जाकर रिश्ता बढ़िया चलेगा। धन्यवाद।
लाइफ से मैच करें तब लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।